रजनी पूछ रही है कि क्या हम ओशो टारो से येस और नो कोश्टन पूछ सकते हैं? अगर हां तो कैसे? और क्या हेल्थ कंसीवल से रिलेटेड कोश्टन करने चाहिए? रजनी एक बड़ी इंपॉर्टन चीज है समझना हूँ कही न कहीं आप सभी लोगों के लिए है जो कहीं न कहीं टारो के साथ जुड़े हुए हैं तो बात यह है कि हम टारो को जो है एक प्रेडिक्शन टूल समझते हैं जो कि एक सबसे पहली जो है एक क्लारिफिकेशन होना बहुत इंपॉर्टन ऐसे कि मैंने बताया कि जब मैंने टारो शुरूर किया था तो मुझे मैं भी कुछ इसी तरह से यूज़ करता था कि उसको प्रेडिक्शन की तरह ही यूज़ करता था लेकिन जैसे-जैसे जो है मैं इसमें गहरा गया जो असली जब टारो के बारे में पता चला तो ये पता चला कि ये प्रिडिक्शन से इसका कोई ले देना नहीं है बलकि टेरो आपकी मदद कर सकता है आपको वो लाइफ क्रिएट करने में जो आप अपनी लाइफ में क्रिएट करना चाहते हो तो जब हम spirituality की बात करते हैं तो spirituality कुछ ऐसी चीज़ है कि जहां पे हम अपनी life की जिम्मवारी खुद लेते हैं जहां पे हम अपनी हम ये इस चीज़ को realize करते हैं कि it's us only कि हम अपनी life को shape करेंगे हमारी life की जिज़ डेस्टिनी है वो हमारे हाथ में है वो किसी और के हाथ में नहीं है और जब भी हमारे को ये realization होती है कि कोई बाहर की कोई वस्तु नहीं है जो हमारी life को decide करेगी कि ऐसा कुछ लिखनी दिया गया है कि आपकी किस्मत में ये लिखा है तो आपकी किस्मत में ये होगा थोड़ा सा इसको थोड़ा सा और गहराई से समझते है जब आपका जनम होता है जिस स्थिती में आपका जनम होता है जिन parents के around जो परिस्थितियां होती है जो सब कुछ चीज़ें जो होती है उन परिस्थितियों का प्रभाब पढ़ता है किन पेरेंट्स के साथ आए हैं, क्या आर्थिक स्थिति है आपकी, क्या सोशल कंडिशन्स हैं, किस तरह का आसपास का महौल है हर चीज का जो है प्रभाब पड़ता है, लेकिन उसके बावजूर भी अल्टिमेटली जो है, आपकी लाइफ की जो डेस्टिनी है, वो फिर भी आपके हाथ में है कि अचेंगे जिसका ये अर्थ हुआ कि एक तरह की सेलिब्रेशन की बात है, एक बहुत एक खुशी की बात है कि आप अपनी लाइफ को चेंज कर सकते हैं, आप अपनी लाइफ को वो बना सकते हैं, जो आप चाते हैं कि अगर लाइव जो है किसी और ने आपके लिए लिख दिये है अगर और किसी ने आपकी लाइव को create कर दिया है फिर आपका तो कोई control ही नहीं रहा अगर आपकी लाइव में दुख लिखा हुआ तो फिर तो आपको दुख को experience करना ही पड़ेगा अगर आपके लाइव में सुक मिला हुआ है तो आपको सुक मिल जाएगा लेकिन जिसका ये अर्थ हुआ कि फिर आपका तो कोई control ही नहीं रहा तो अब इसके अंदर बस यही बात है important जो समझना है कि जैसे से हम गहरे जाते है तो हमें ये पता चलता है कि tarot जो है वो एक self transformative tool है कि कैसे हम उसको जो है अपनी अध्यात्मे क्यात्रा के लिए इस्तिमाल कर सकते है important ये है और एक बारी जो है वो समझ में आ जाया तो फिर आपके अंदर जो है transformation हो जाती है और मैं समझ सकता हूँ रजनी का जो प्रशन है वो कुछ ऐसा है कि क्योंकि वो और लोगों की जो है वो tarot reading करती है और जिसके कारण जो है उनको जो प्रशन है वो सिर्फ prediction से related ही प्रशन आते है और मैं आपको सिर्फ यही बोलूँगा कि आप जतना इमानदार हो सकेंगे उनके साथ उतना आपके लिए खुद अच्छा रहेगा अगर आप शुरू से अगर honest होके चलेंगे तो चीजे जो हैं वो भी आपको blessing देंगे वो भी आपको धन्यवाद देंगे कि आपने उनको जूट नहीं बोला और वो आपके लिए भी अच्छा रहेगा तो मैं समझता हूँ कि वो predictions के लिए आ रहे हैं लेकिन वो predictions नहीं है जो आप tarot के थूँ करते हैं वो possibilities है जैसे कि हम weather को देखके जो है forecast करते हैं आप देखते हैं जब हम weather के बारे में बोलते हैं कोई definitely नहीं बोल देते कि आज बारिश होगी ही होगी यह आज सूरज निकलेगा कोई definite कुछ नहीं होता it's just a forecast तो prediction नहीं है वो वो forecast है वो एक तरह का जो है possibilities है कि आप possibilities की बात करते हैं और possibilities गलत भी हो सकते हैं सही भी हो सकते हैं possibilities कुछ ऐसा है कि अगर कोई वेक्ती जो है अगर आज की स्थिती में कोई वेक्ती जो है बहुत शराब पीता है तो हम एक possibility की बात कर सकते हैं भी इस आदमी का liver खराब हो जाएगा वेक्सरों एक possibility है तो अगर हम यह बोलें कि इसका liver खराब होगा ही होगा वो गलत है क्योंकि यह वेक्ती कल को बदल सकता है यह वेक्ती चाहे तो अपनी light में एक transformation ला सकता है इसलिए जब भी हम किसी और के लिए prediction कर रहे हैं तो prediction के बजाए उसको बताएंगे कि हम उसकी possibilities की बात कर रहे हैं तो जब हम possibilities की बात करेंगे तो उसको फिर उस हिसाब से deal करेंगे और tarot के अंदर जब हम किसी के लिए जब reading करते हैं tarot is just one part उस वेक्ती के साथ एक connect करना एक और बात होती है क्योंकि जब तक आप उस वेक्ती के साथ connect नहीं करेंगे एक connection आपका नहीं create होगा जब तक आप उसके बारे में ठीक से जानेंगे नहीं तब तक आप उसकी help नहीं कर पाएंगे इसलिए एक medicine नहीं है कि आपने वोई medicine जो है सब को बाढ़ दी सब को जो है अलग-अलग medicine देनी पड़ती है आदमी को देख कर उसी तरह से तो जब हम किसी के लिए reading करेंगे तो उसको वहाँ पे टैरो का भी रोल है psychology का भी रोल है वहाँ पे humanity का भी रोल है बहुत सारी चीजों का factors है और सबसे बड़ी बात आप कितना उसमें आपकी ego involved है जतना आप आप जो है अपने मन के साथ involved होते हैं मतलब मन से मेरा कहने का मतलब है कि एक pre-definite ideas के साथ जो है आप जब किसी के साथ involved हो रहे हैं तो आप उसकी help नहीं कर पाएंगे जतने आप spontaneous होंगे उतने आप जो है दूसरे की help कर पाएंगे और of course लोग जो है वो simply जो सिरफ predictions ही माग रहे हैं उनको जादा तो हम कुछ नहीं बोल सकते लेकिन उनको कोशिश है करने चाहिए उनकी help करने की जितनी हम कर सकें